गुर्जर आरक्षण आंदोलन को लेकर अजमेर पुलिस प्रशासन अलर्ट पर।
आर्यभट्ट कॉलेज अजमेर का number one private engineering college A grade ranking by BTU Bikaner best infrastructure excellent teaching methodology skill based learning model laboratories sports academy for students admissions open B Tech M Tech polytechnic free education for S C S T up to rupees thirty thousand COVID special scholarship. Visit our corporate office near Suchna Kendra Circle, Husband School Campus, Ajmer.
गुर्जर आरक्षण आंदोलन को लेकर एक बार फिर गुर्जर समाज ने सरकार से आर पार की लड़ाई लड़ने का ऐलान कर दिया है। इस आंदोलन को देखते हुए राज्य सरकार सतर्क है और तमाम जिला मुख्यालय पर पुलिस व प्रशासन को अलर्ट किया गया है। इसी संदर्भ में अजमेर में भी पुलिस व प्रशासन की ओर से आंदोलन को लेकर तैयारियाँ तेज कर दी गई हैं। अजमेर के एडिशनल एसपी किशन सिंह भाटी ने बताया कि गुर्जर आंदोलन को लेकर नेताओं से समझाइश की जा रही है और गुर्जर बाहुल्य इलाकों में इंटेलिजेंस एजेंसियों सहित पुलिस जाब्ता मुस्तैद है और हर पहलुओं पर नजर रखी जा रही है। उन्होंने दावा किया है कि हालात को सामान्य करने का प्रयास किया जा रहा है।
गुजर समाज के द्वारा जो कार्रवाई की जाने के जो प्रस्ताव संदेश है, उस संबंध में हमने अजमेर पुलिस की तरफ से हमारे द्वारा कानून व्यवस्था की स्थिति बनी रहे, शांति व्यवस्था अजमेर में बनी रहे, इसके लिए हमने हमारे तौर पर प्राथमिक तौर पर सभी प्रकार के माकूल इंतजाम किए हैं। एस एच ओ से, सी ओ से निरंतर संपर्क में है, सभी जगह फील्ड में जा कर के हम देख करके आए हैं। गुजर समाज के लोगों से भी हमारी निरंतर वार्तालाप चल रही है, उनसे संपर्क है और समाज के जो मोतवीर है उनसे है, सी एल जी मेंबर्स है उनसे हमारे संपर्क हो रहे हैं। उनसे भी हम यही अपील करते हैं कि आप कानून व्यवस्था में जैसे पहले सहयोग करते आए हैं उस प्रकार हमारा हमें आप सहयोग करें और इस कानून व्यवस्था के हित में सम व्यवस्था अजमेर के अंदर बनी रहे। विश्वास है इस प्रकार की कोई घटना आ, समाज के सहयोग से, लीडर्स के सहयोग से जो वार्तालाप हुई है उसमें सब अच्छे संकेत हैं और मैं मानता हूं कि इस प्रकार की कोई कल अप्रिय कोई बात सामने नहीं आएगी।
कोई अतिरिक्त जाब्ता लगाया गया?
अतिरिक्त जाब्ता हमारे रिजर्व है, तीन चार जगह पर अतिरिक्त रिजर्व कर रखा है, जहाँ भी जब भी ज़रूरत होगी तो उसका वहाँ से मूवमेंट कर दिया जाएगा।
कहाँ का संभावना है जो उसके जाब्ता लगा?
संभावना तो पूर्व पहले के प्रकार मामलों को देखते हुए विशेषकर नसीराबाद में तो हुआ जैसे उस क्षेत्र में ज़्यादा संभावनाएं हैं, तो वहाँ मूवमेंट है, वहाँ फोर्स भी है, चार सभी एस एच ओ को उसे अलर्ट कर रखा है और जाब्ता भी वहाँ भिजवाया गया है। और भी कोई ज़रूरत हुई तो जाब्ते की कोई पुलिस फोर्स की कोई कमी नहीं है।
सर आई साहब भी मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
आई जी साहब निश्चित रूप से हर एक बात की जानकारी ले रहे हैं, मार्गदर्शन दे रहे हैं और उनका मॉनिटरिंग है, उनका सुपरविज़न है और उनके निर्देश के अनुसार भी हम बिल्कुल काम कर रहे हैं। विश्वास है इस प्रकार की कोई कार्रवाई कल अप्रिय कोई बात नहीं सामने आएगी।